वेलकम टू माई जैनल टॉकिंग फेक्ट्स पाइदा आपको तभी मिल सकता है जब आप उसे सही तरीके से पीते हैं पानी पीने से बॉड़ी में मौजूद टॉक्सिक बाहर निकलते हैं नौट अउनली दिस बट पानी बॉड़ी के सैल्स को जुरूरी न्यूट्रेशन पहुंचाने से लेकर स्किन को हेल्दी रखने औ बॉड़ी में पानी की कमीन सब पर असर डालती है चलिए पहले जानते हैं कि कुछ भी खाते समय और उसके दुरान पानी कब पीना चाहिए जो कुछ भी हम खाते हैं उसे पचने में लगबग 2 घंटे लगते हैं इस बीच पानी पीने का असर डाइजेस्टिव सिस्टम पर पलता है इसलिए आपको खाने के करीब 45-60 मिनट बाद और उसके आदा घंटे पहले पानी पीना चाहिए चलिए अब जानते हैं कि खाने के बाद और उसके दुरान पानी क्यों नहीं पीना चाहिए इसके दो मुख्य कारण हैं पहला कारण खाते समय हमारे शरीर में कुछ अन्जाइम्स रिलीज होते हैं यह अन्जाइम्स जैसे की acid, bile juice, foods को पचाने की प्रक्रिया में important role play करते हैं को थाते समय बिच-भिच घं जम इनसन पानी पियेंगा तब तक digestive enzyme खाने में पूरी तरह मिक्स होकर अपना कर चुके होते हैं दूसरा कारण जब हमें भूक लगती है तो हमारे पेट में अगनी जलती है जिसे जट्रागनी कहते हैं जो मुख्यते आपके भोजन के पाचन हेतु उत्तरदाई है भोजन के बाद पानी पीने से जट्रागनी समाप्त हो जाती है जट्रागनी की समाप्ती से पेट में बीना पचा हो भोजन सरने लगता है और इसे गैस, acidity जैस बिमारियां जनम लेती है खाने के बाद पानी ना पीना बहुत मुश्किल काम लग सकता है लेकिन अगर आप इसे निमित तरपर अपनाना शुरू कर देंगे तो फिर ये आपके लिए आसान हो जाएगा अब जाहनते हैं कि खाने खाने के बाद और उसके दौरान पानी पीने के क्या नुकसान है भोजन खाने के तुरांत बाद पानी पीने से आपको खाने के सारे nutrition का पूरा लाब नहीं मिल पाता ऐसा इसलिए क्योंकि खाने को पेट से आन तक महुँचने में जितना समय लगना चाहिए पानी पीने से वो से कम समय में आन तक महुँच जाता है खाना खाना के बाद पानी पीने से body में blood sugar level की मातरा बर सकती है इस situation में diabetes होने का चोकिम बर जाता है diabetes patients को खाना के तुरण बाद पानी कभी नहीं पीना चाहिए अब जानते हैं कि कोई भी चीज खाने के दौरान और उसके बाद अगर पानी पीने के निमों का सही से पारण के जाए तो उसके क्या फायदे है बोजन कहने के एक गंटे बाद पानी पीने से wasan control में रहता है अगर आप भोजन गटाना चाहते हैं तो भोजन के दौरान पानी पीने से बचें खाने के एक घंटे बाद पानी पीने से डाजेशन सिस्टम भी मजबूत रहता है गैस और रैजडिटी की प्रॉब्लम्स नहीं होती है खाना खाने के बाद पानी ना पीने से बोड़ी भोजन में मौजूद नियूटरिशन को अच्छी तरह से अब्ज़ूर करती है कुछ भी खाओ बट अगर आप उसके तुरंट पानी पीते हैं तो आप मोटापे के शिकार हो सकते हैं दोस्तों आप जाने पानी पीने के नियम सुबह उठने से लिकर रात में सौने तक पानी को पीने के कुछ नियम है जो हेल्दी रहने के लिए जरूरी है दोस्तों सबसे पहले तो आपको सुबह उठकर दो से तीन गिलास नॉर्मल टेंपरेचर का गुनुना पानी पीना चाहिए बता दें कि इससे आपके बोटापे के साथ साथ कॉंस्टिपेशन आधी रोगों में भी फायदा होता है अकॉर्डिंग टू आईरवेदा पानी हमेशा गुन्ट कुन्ट कर और बैट खरी पीना चाहिए बिकॉज ऐसा कने से आपके मुँ में लारका निर्मान होता है और यहाँ बोटी के टेंपरेचर के मताबिक शरीर में पहुंचता है जब आप बैटकर पानी पीते हैं तो आपकी मसल्स और नर्वस सिस्टम अधिक रिलाक्स रहते हैं और इस तरह नर्वस सिस्टम तेजी से लिक्विट को पचाने में मदद करता है जबकि खड़े ओकर पानी पीने से आप इन डाइजेशन का चिकार हो सकते हैं इसके डाव खड़े ओकर पानी पीने से नौसों में तनाव बढ़ जाता है साथ ही यूरिन मार्ग में इंफेक्शन और कीडनी से सबंदित बिमारी होने का कत्रा बढ़ जाता है कितनी में प्यास की उनलागी हो पानी हमेशर शरीर के तापमान के अनुसर आपको पीना चाहिए आपको ज्यादा थंडा और ना ज्यादा गर्म पानी पीना चाहिए क्यूंकि ज्यादा थंडा पानी पीने से पेट को additional works करने पर दे हैं खुब पानी पीएं यह सही suggestion नहीं है friends at some limits आपकी body आपको signal देती है कि इतना काफी है जुरूरत से ज़्यादा पानी पीने से पेट और हाथों में गैस जमा हो जाती है प्यास बुजने के बाद आप अपने आपको पानी पीने के लिए force ना करें अपने वजन के दसवे भाग में से दो घटा कराए उतना लेटर पानी रोज पीना चाहिए तो guys stay tuned with my channel और जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को like, share और मेरे channel talking facts को subscribe और bell icon को press करें